आप लोग कैसे एक बार कमेंट कर देना, आपका बहुत बहुत स्वागत है Karan Dhusia Official चैनल में। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने यह बताया आप लोगों को कि अगर आपका चैनल मोनिटाइज हो गया है तो ऐड के लिए क्या क्या सेटिंग करनी पड़ती है, कौन से ऐड किस टाइम लगाने हैं, तो सारी चीज़ें मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। बस आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करके मत देखिएगा, ठीक है। और एक रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके की वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराता रहता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मोबाइल स्क्रीन पर लेके चलता हूँ। तो गाइस ऐड के लिए आप लोग को क्या क्या सेटिंग करनी पड़ेगी मैं इस वीडियो में आप लोग को बताता हूँ, ठीक है। और मोनेटाइजेशन बेसिकली हर वीडियो पे ऑन करना पड़ता है सभी लोगों को, ठीक है। तो जिसके भी अभी Recently Channels Monetized हुआ है हमारे जैसे, तो मैं आप लोग को बताता हूँ क्या क्या सेटिंग आप लोग को फॉलो करनी है। तो सबसे पहले आपको वीडियो क्लिक करना है। वीडियो क्लिक करने के बाद आपको एडिट वाले पेंसिल वाले सिंबल पर क्लिक करना है। जैसे आप पेंसिल वाले सिंबल पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक ऑप्शन आप लोग को मिलेगा, डॉलर वाला सिंबल दिख रहा है, तो इसके ऊपर आप लोग को क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो बेसिकली यहाँ से ऑन ऑफ का ऑप्शन मिल जाएगा, तो मैंने ऑन कर रखा है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या क्या सेटिंग करनी है अब मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो ये जितने भी आपको दिख रहे हैं टिक आपको हटाने पड़ते हैं, तो बेसिकली टिक आपको सेट कर लीजिएगा, ठीक है। चारों टिक आपको सेट कर देना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली मैं आपके एक ऑप्शन दिखाता हूँ यहाँ पे, ये देखिए इस तरीके से आपको क्या करना है, वो सेटिंग जो मैंने आपको बताया मोनेटाइजेशन में सारी चीज़ें सेट कर लेनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, सेव कर देना है, ठीक है। जैसे आप सेव पे क्लिक करोगे तो बेसिकली ये सेव हो चुका है, आप देख पा रहे हो यहाँ पे, ठीक है। तो ये ऐड में जो भी सेटिंग करनी पड़ेगी ये करनी पड़ेगी। एक बात मैं और बताऊं आप लोगों को, अगर आपकी वीडियो आठ मिनट से ज़्यादा है, ठीक है, तो मल्टीपल ऐड यानी कि बहुत ढेर सारे आप लोग ऐड जोड़ सकते हो। वो कैसे जोड़ना है वो भी मैं आप लोग को बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको क्या करना पड़ेगा, ये चीज़ जो जोड़ने वाली बात है, जो मल्टीपल ऐड लगाने की बात है, तो ये आपको क्रोम ब्राउज़र से ही डाउनलोड मतलब कि सेट कर सकते हो, ठीक है, ना कि आप वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन से। तो इसके लिए आपको चैनल डैशबोर्ड पे जाना पड़ेगा, चैनल के जितने भी Videos आप लोगों ने अपलोड करी है, और वहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि आठ मिनट से ज़्यादा वाली वीडियो कौन सी है, तो उसमें आपको मिड रोल यानी कि बीच बीच में ऐड आप लोग सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा ओपन हो जाए, फिर मैं आप लोग को दिखाता हूँ कैसे सेट करना है। तो बेसिकली अपलोड जितने भी मैंने अपलोड करे थे, यहाँ पे आप देख पा रहे हो दस मिनट की वीडियो ये है, फोर थाउजेंड वॉच टाइम कैसे कंप्लीट करें। मैंने पेंसिल वाले सैम्पल पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आप देख पा रहे हो यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। थोड़ा सा आपको वेट करना है, वेट करने के बाद आपको डॉलर वाले सैम्पल पे क्लिक करना है। जैसे आप सैम्पल पे क्लिक करोगे आप देख पा रहे हो मोनेटाइजेशन वाला पेज खुल चुका है। तो थोड़ा सा आपको जस्ट वेट करना है, ठीक है। वेट करने के बाद आपको मैं बताता हूँ क्या वो तरीका है, क्या चीज़ वो आपको फॉलो करनी है, ठीक है। ऑन करने के बाद आपको सारी चीज़ें इसमें क्लिक कर देना है, ठीक है। जितने भी ओवरऑल एड्स हैं, स्पॉन्सर्ड कार्ड्स हैं, स्केपेबल ऐड जो होते हैं, नॉन स्केपेबल ऐड होते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको टिक कर देनी है। उसके बाद एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा बिफोर वीडियो, ठीक है, यानी कि प्री रोल और ड्यूरिंग वीडियो, इसका मतलब मिड रोल, यानी कि जितने भी बीच में छोटे छोटे ऐड लगाए अगर आप चाहते हैं। अब मैं आपको बताऊं सजेशन के लिए, अगर आपकी 10 मिनट की वीडियो है तो 2 से 4 से ज़्यादा ऐड ना लगाइए, ठीक है। अब ऐड कैसे लगाना है चलिए बताते हैं। तो मैनेज मिड रोल्स पे ऊपर क्लिक करना है आप लोगों ने। जैसे आप लोगों ने क्लिक किया मैनेज मिड रोल्स पे, तो आप देख पा रहे हो ऐड ब्रेक, यानी कि 4 ऐड मैंने लगा रखे हैं। 4 ऐड आप देख पा रहे हो कहाँ कहाँ पे ये लगे हुए हैं। आप चाहते हो कि कहीं एक जगह और लगा दिया जाए, तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया एड ब्रेक के ऊपर। जैसे मैं क्लिक करूँगा, थोड़ा सा आपको जूम भी करके दिखा देता हूँ। ये देखिए एड ब्रेक के ऊपर मैंने क्लिक किया, आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक एड सेट हो गया, टोटल 5 सेट हो गए, ठीक है। ये देखिए 3 2 5, ये पॉइंट पॉइंट दिखा रहा है ना। आप यहाँ पे आप चाहते हो कि एक ऐड और जोड़ दिया जाए, तो मेरे हिसाब से आप लोग 5 ऐड से ज़्यादा मत रखिएगा, ठीक है। 10 मिनट की वीडियो बनाएं चाहे 15 मिनट की, 5 ऐड से ज़्यादा नहीं रखना है आप लोगों को, वरना आपकी ऑडियंस थोड़ा बोर हो जाएगी, ठीक है। तो आपकी वीडियो को छोड़ के जा भी सकती है। तो बस 5 मिड रोल ऐड इस तरीके से आप लोग लगा सकते हो। आप चाहते हो कि ये जो ऐड है ये थोड़ा सा इधर बढ़ाना चाहते हैं, आगे बढ़ा दीजिए, ठीक है। इस तरीके से आप लोग सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से, कस्टमाइज कर सकते हैं, इसी को ही बोलते हैं कस्टमाइज करना। अब मैं आपको थोड़ा जूम आउट करके दिखाता हूँ। अब आपको सेव कैसे करना है। ये आपने ऐड सारे लगा लिए, ऐड ब्रेक के ऊपर क्लिक कर करके, ठीक है, मैंने लगा लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे ही मैंने कंटिन्यू पे क्लिक किया, आप देख पा रहे हो ये डायरेक्ट हट गया। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे सेव हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, ये देखिए सेव वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। सेव के ऊपर आप लोगों ने क्लिक करना है। जैसे आपने क्लिक किया, ये देख पा रहे हो आप सेव हो चुका है टोटली। यहाँ पे सेव ऑप्शन लिख के आ रहा था, अभी हट जाएगा, ठीक है। ये ब्लैक हो गया, अभी वाइट था, ठीक है। अब ऑटोमेटिक ये सेव हो चुका है। तो इस तरीके से आप लोग मिड रोल ऐड लगा सकते हो अपनी वीडियो में, और वीडियो का थंबनेल जो है आपको थोड़ा सा अच्छा रखना पड़ेगा। जब आप थंबनेल अच्छा रखोगे तो मिड रोल ऐड देखते हुए पब्लिक जो आपकी वीडियो भी देखेगी, और मिड रोल ऐड से क्या होगा, आपकी ज़्यादा अर्निंग भी होगी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो लाइक वाइक कर दीजिएगा, और जितने भी नए क्रिएटर्स हैं या जिनका भी चैनल Recently Monetized हुआ है तो ये वीडियो जरूर उनके तक शेयर कर दीजिए, ठीक है। Okay friends, take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखना।